हेलो दोस्तों, आज से हम देखेंगे जो BPSC के जितने भी previous year question papers हैं उनको। जैसे कि आपको पता है BPSC में कहाँ से कितने क्वेश्चंस आते हैं, हम एक बार उसको डिस्कस कर लेते हैं। जैसे हिस्ट्री में अप्रॉक्स आप समझ लो कि थर्टी के अप्रॉक्स क्वेश्चंस आते हैं, पॉलिटी में टेन के अप्रॉक्स आते हैं और ज्योग्राफी में वही टेन से ट्वेल्व तक आते हैं, इकॉनमी में भी वही टेन के अराउंड, और जनरल साइंस में बहुत वेटेज है इसका और इसमें से अप्रॉक्स आपका twenty five to thirty questions आ जाते हैं। और मैथमेटिक्स में तो हमेशा सेम होता है कि आपको दस क्वेश्चंस मैथमेटिक्स और मेंटल एबिलिटी में टेन क्वेश्चंस आएंगे ही तो आएंगे। और बिहार स्पेशल में twenty five to thirty vary करता है। और करंट अफेयर भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, करंट अफेयर के भी approx twenty five to thirty questions every year आते हैं। तो ये कुल मिला के वन फिफ्टी क्वेश्चंस हो गए आपके जो BPSC में आते हैं। और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, इसीलिए कट ऑफ भी थोड़ा हाई जाता है। तो आज से हम डिस्कस करेंगे previous year question paper, क्योंकि previous year question paper हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं ताकि हमें पता चल सके कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस आते हैं और कैसे क्वेश्चंस एक्चुअल में पूछे जाते हैं। तो इस लिहाज से previous year questions paper जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है। आप इसको किसी भी तरह से छोड़ नहीं सकते हैं। आपको अगर आपको इस एग्ज़ाम में पास करना है तो आपको previous year question paper देखना ही पड़ेगा। और previous year question paper का ये भी फ़ायदा है कि previous year question paper से डायरेक्टली क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, five to ten questions repeat होते ही होते हैं। अगर आप previous yearquestions को देखें और उसको सॉल्व करें तो उसमें से आपका आप समझ लो कि थर्टी परसेंट प्रिपरेशन आपका ऐसे ही हो जाता है। और पैटर्न समझने के लिए BPSC का previous year questions paper से अच्छा आपको कोई गाइड नहीं कर सकता है। तो इसलिए previous year question paper most important हो जाता है। और आज से हम previous year question paper को देखेंगे और उसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हम लेके आए हैं सिक्सटी सिक्स bpsc जो लास्ट ईयर दिसंबर में हुआ था, उसका क्वेश्चन पेपर। पहले आप इसको सॉल्व करो, उसके बाद हाँ, उसका सॉल्यू आप पहले इसको सॉल्व करो, फिर सॉल्यूशन देखेंगे हम लोग। तो आप इसको पहले रीड करके सॉल्व करो और हमें बताओ कि आपका कितने मार्क्स आ रहे हैं। और इसमें दोस्तों निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप इस, आप इसमें से 150 में 150 अटेम्प्ट करने की कोशिश करना। तो चलिए देखते हैं सिक्सटी सिक्स bpsc का ये क्वेश्चन पेपर।
तो दोस्तों, ये था सिक्सटी सिक्स bpsc का फुल कंप्लीट क्वेश्चन पेपर, जो कि 150 क्वेश्चन इसमें आते हैं। दोस्तों, मैं इसमें आपको खुद भी रीड करके बता सकता था कि आपको ये ये ऐसे रीड करना, ऐसे सॉल्व करना है, बट जब तक आप इसको खुद रीड नहीं करोगे आप ज़्यादा से ज़्यादा कैच नहीं कर पाओगे। तो आप खुद से रीड करो, आपके वैसे आपके कॉन्शियस माइंड में ज़्यादा कैच होंगे, तो ये आपके लिए ज़्यादा इफेक्टिव है। तो आप इसमें जितने भी सॉल्व किए हैं टोटल और कितने मार्क्स आते हैं कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।
और अगर कंटेंट अच्छी लगी हो आपको तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। और इसमें क्या इम्प्रूवमेंट और क्या जा सकता है आप वो सजेस्ट भी कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो दोस्तों ये था sixty six B P S C question paper. इसके बाद हम बिहार BPSC से रिलेटेड जितने भी आते हैं, जैसे बी बिहार का इकोनॉमिक सर्वे, बिहार का बजट, फॉरेस्ट सर्वे, क्योंकि इससे भी बहुत क्वेश्चंस आते हैं, बिहार का डेमोग्राफी, ये सब चीज़ें हम लेके आ रहे हैं। तो आप चैनल से जुड़े रहिए और हम BPSC को इस बार क्रैक करेंगे। तो थैंक यू दोस्तों, दैट्स ऑल.